की तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं सोल्जर क्लर्क स्टोर कीपर, इसके बाद soldier tradesman soldier tradesman eighth pass और टेंथ पास के लिए वैकेंसी आपको देखने को मिल रही है। इसके साथ में दोस्तों आपको सोल्जर जीडी की पोस्ट मिल रही है, मतलब जनरल ड्यूटी की पोस्ट मिल रही है, जहाँ पर दोस्तों टेंथ पास पैंतालीस परसेंट मार्क्स के साथ हर एक सब्जेक्ट में तैंतीस परसेंट मार्क्स मांगा गया है। ट्रेड्समैन के लिए सिंपली एट्थ पास और टेंथ पास मांगा गया है। क्लर्क स्टोर कीपर के लिए प्लस टू पास मांगा गया है। टोटल पचास परसेंट साठ परसेंट मार्क्स के साथ प्लस टू पास की होनी चाहिए। हर एक सब्जेक्ट में पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए। कक्षा बारहवीं में आपने इंग्लिश के साथ मैथ या अकाउंट लिया होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, मैथ या अकाउंट लिया होना चाहिए इंग्लिश के साथ। इसके साथ बात करेंगे अगर दोस्तों ये जो भर्ती निकल के आ रही है, इस भर्ती के लिए एज लिमिट क्या चाहिए दोस्तों? क्लर्क स्टोर कीपर के लिए साढ़े सतारह से तेईस साल, ट्रेड्समैन के लिए साढ़े सतारह से तेईस साल, जीडी के लिए साढ़े सतारह से इक्कीस साल रखी गई है। आगे बात कर लेते हैं इस भर्ती के लिए। तो दोस्तों ये भर्ती के लिए कहाँ कहाँ के लिए भर्ती हो रही है। क्लर्क स्टोर कीपर के लिए भी दोस्तों एनी स्टेट, कोई भी स्टेट का बंदा जा सकता है। और इसके बाद दोस्तों टेंथ और एट्थ पास के लिए जहाँ पर म्यूजिशियन सपोर्ट स्टाफ स्टवार्ड की पोस्ट मिल रही है, उसके लिए भी दोस्तों ऑल इंडिया का कैंडिडेट जा पाएगा। सोल्जर जीडी के लिए भी एनी स्टेट का कैंडिडेट जा पाएगा इस भर्ती के लिए। अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर इस भर्ती के, तो ये भर्ती कब से स्टार्ट होने वाली है दोस्तों? ये जो भर्ती स्टार्ट होने वाली है सुबह छः बजे आपने जाना है इस भर्ती के लिए दो दिसंबर को। जी हाँ दोस्तों, दो दिसंबर को ये भर्ती होने वाली है, जो कि होने वाली है, कहाँ पर होने वाली है वो बता देता हूँ। दो दिसंबर को ये होने वाली है, ये ओसी सेंटर में ये भर्ती होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, यूनिट हेडक्वार्टर की रिक्रूटमेंट रैली है और इसके अंदर दोस्तों ये जो भर्ती होने वाली है थापड़ स्टेडियम में होने वाली है। एट्थ, टेंथ और प्लस टू पास के लिए बहुत अच्छी भर्ती यहाँ पर आई हुई है, तो इस भर्ती के लिए ज़रूर चले जाएँ। यहाँ पर देख सकते हैं ये जो भर्ती है कौन कौन जा सकता है इस भर्ती के अंदर दोस्तों, या तो वो आप सन ऑफ सर्विसमैन है या एक्स सर्विसमैन है या ब्रदर ऑफ सर्विसमैन या एक्स सर्विसमैन है, तो आप इस भर्ती में जा पाएंगे। ये जनवरी 2020 तक ये इसका पूरा रिक्रूटमेंट प्रोसेस चलने वाला है। इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन से जरूर डाउनलोड कर ले अगर आप इस भर्ती में जाना चाहते हैं। तो दोस्तों बस आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में नई भर्ती के साथ, तब तक लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय भारत। यहाँ पर दोस्तों बीस परसेंट जो सोल्जर जीडी की पोस्टें हैं आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्स पर्सन के लिए हैं, ये भी जरूर ध्यान रख लीजिएगा। स्पोर्ट्स पर्सन ओपन कैटेगरी की भी भर्ती होगी, जिनके पास स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट है वो भी इस भर्ती में जा पाएगा।